हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। इस वीडियो में मैं बात करूंगा कि जो सीबीएसई ने सैंपल पेपर रिलीज किया है उसमें मैथ्स का जो सैंपल पेपर रिलीज करा है हम उसको सॉल्व करने जा रहे हैं, ठीक है। तो हो सकता है आपको पेपर का पैटर्न ना पता हो तो मैं थोड़ा सा बता दूं। इसमें मैथ्स के पेपर में देखो टोटल 80 मार्क्स का पेपर होता है और 80 मार्क्स में ये तीन पांच पार्ट में डिवाइड होता है, section A, section B, section C, section D और सेक्शन ई, ठीक है। सेक्शन ए में 20 क्वेश्चंस होंगे, यानी एक से लेके 20 तक तुम्हारे सेक्शन ए में आएंगे, जो कि 1 मार्क के क्वेश्चन होंगे। फिर हमारे 21 से लेके 25 तक वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन होंगे, जो कि ट्वेंटी वन से, ये तो हो ही गया 21 से 25 तक, और ये तुम्हारे 2 मार्क्स के क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। फिर आपके 26 से लेके 31 तक ये होंगे 3 मार्क्स के क्वेश्चंस, और सेक्शन डी में 32 से लेके तुम्हारे कितने आ जाएंगे 35 तक, ये देखो 32 से 35 लॉन्ग आंसर क्वेश्चन होंगे जो कि 5 मार्क्स के होंगे। और लास्ट जो सेक्शन होगा उसमें 3 क्वेश्चन होंगे, यानी कि 36, 37, 38, ये तुम्हारे रहने वाले हैं 4 मार्क्स के, यानी केस बेस्ड क्वेश्चन तुम्हारा 4 मार्क्स का रहेगा। तो ये पेपर का पैटर्न है, ठीक है। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं स्टार्टिंग के जो क्वेश्चन है 20, ये तुम्हारे एमसीक्यू बेस्ड होंगे, जिसमें दो लास्ट के क्वेश्चन जो होंगे 19 एंड 20 वो एसर्शन रीजनिंग बेस्ड क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो ये पेपर का रहता है पैटर्न। तो देखते हैं जरा फर्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा है। लिखा है graph of quadratic polynomial px passes through minus six comma zero, zero comma minus thirty, four comma minus twenty और सिक्स कॉमा जीरो। हमारा कोई ग्राफ है जो इन पॉइंट से पास हो रहा है। अब जैसे मैं कोई रैंडम ग्राफ बना लूं, ठीक है, कि हमारा जो पॉलिनोमियल है वो इनसे पास हो रहा है, तो देखो पॉइंट हमारा माइनस सिक्स कॉमा जीरो कहाँ आएगा, नेगेटिव एक्स एक्सिस मान लो ये है, zero comma minus thirty, Y axis पे एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होता है, यानी कि वाई एक्सिस ये है, नेगेटिव है, तो zero comma minus minus thirty हो गया। फोर कॉमा माइनस ट्वेंटी का मतलब है एक्स पॉजिटिव और वाई नेगेटिव, तो एक्स फोर और वाई माइनस ट्वेंटी सपोज करो यहाँ पे कहीं हो गया, और सिक्स कॉमा ट्वेंटी यानी कि सिक्स तुम्हारा सिक्स है और ट्वेंटी है, ठीक है, तो तुम्हारा यहाँ पे कितना आ जाएगा, देखो सिक्स कॉमा, एक मिनट, सिक्स कॉमा जीरो है, लास्ट जो नंबर है वो सिक्स कॉमा जीरो है, तो सिक्स कॉमा जीरो सपोज करो यहाँ है, सिक्स कॉमा जीरो यहाँ हो गया। तो अगर हम रैंडमली ऐसी ग्राफ बना दें इन पॉइंट से, ऐसी रैंडमली में कोई ग्राफ बना दूं ऐसे करके कुछ भी, ठीक है, तो आप एक बताओ, अगर ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है तो पैराबोला बनेगा, तो पैराबोला का अगर शेप की बात करूं तो कुछ ऐसे करके ऐसे करके ऐसे बन जाएगा मान लो, ठीक है। तो आप ध्यान से इसमें देखो, हमने ये सीखा है कि जो जीरोस होते हैं वो कौन से होते हैं, जहां पे वो एक्स एक्सिस पे कट करता है। क्या करता है, जहां पे एक्स एक्सिस पे कट करता है, और जो एक्स की वैल्यू होती है वही जीरोस होते हैं। तो यहाँ पे एक्स कितना है, माइनस सिक्स है, यहाँ पे एक्स कितना है, सिक्स है। तो यहाँ पे जो जीरोस होंगे वो सिक्स होगा और माइनस सिक्स होगा। बस में आया? यानी हमें जो पॉइंट दे रखे थे minus six comma zero, zero comma minus thirty हमने ग्राफ पे ऐसी प्लॉट कर ली है, और फोर कॉमा माइनस ट्वेंटी कहीं यहाँ कहीं होगा मान लो, और सिक्स कॉमा जीरो यहाँ है। तो हमने इनको जब ज्वाइन करा तो ये तुम्हारा क्या हुआ, ये तुम्हारे जो पॉइंट है वो एक्स एक्सिस पे दो आ रहे हैं, एक माइनस सिक्स कॉमा जीरो, एक सिक्स कॉमा जीरो। तो जो एक्स की वैल्यू होती है वही जीरोस होती है। तो माइनस सिक्स कॉमा सिक्स किसमें है, क्या हमारे डी पार्ट में, समझ में आ गया? तो माइनस सिक्स कॉमा सिक्स हो जाएगा इसका आंसर। आया इसमें हम लोग आंसर भी मैं वेरीफाई कर लेता हूँ, जो सीबीएसई ने दिए हैं वो वेरीफाई हो जाने चाहिए, ठीक है। Minus six comma six correct है। अब आ जाओ जरा सेकंड क्वेश्चन पे, क्या लिखा है, find the value of k. क्या लिखा है सेकंड क्वेश्चन में, find the value of k for which the system of equation this and this is inconsistent. ये जो सिस्टम ऑफ इक्वेशन है ये क्या है, इनकंसिस्टेंट है। जैसे कि थ्री एक्स माइनस का k y is equal to seven है और सिक्स एक्स प्लस का ten y equal to three है। इनकंसिस्टेंट का मतलब पता है ना आपको, नो सॉल्यूशन। अगर नो सॉल्यूशन की अगर मैं बात करूं तो उसकी कंडीशन क्या होती है, a one upon a two is equal to b one upon b two is not equal to c one upon c two. यही तो होता है, a one upon a two is equal to b one upon b two not equal to c one upon c two. ये आपने लीनियर इक्वेशन में पढ़ा होगा। तो यहाँ अगर मैं सिंप्लीफाई करूं तो ये कितना आएगा, थ्री एक्स माइनस का के वाई, इस सेवन को एल एच एस में कर दूं तो minus seven equal to zero, ये आ जाएगा सिक्स एक्स प्लस का टेन वाई माइनस का थ्री इक्वल टू जीरो। तो अगर मैं अब इसमें पुट करूं वैल्यूज, जैसे ए वन एक्स का कोफिशिएंट होता है यानी थ्री, ए टू ये सिक्स हो गया is equal to ये माइनस का के, बी वन क्या होता है वाई का कोफिशिएंट यानी माइनस का के, बी टू मतलब ये वाई का coefficient ten not equal to c one यहाँ पे माइनस सेवन और सी टू माइनस का थ्री, यही तो आएगा। तो आप देखो अगर मैं इन दोनों को सॉल्व कर लूं यहां से तो ये आ गया one by two is equal to minus k upon ten. अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो तो ये माइनस का टू के is equal to ये टेन हो जाएगा इधर, तो के is equal to क्या हो गया टेन अपॉन माइनस का टू, तो के की वैल्यू क्या आ जाएगी माइनस फाइव आ जाएगी कि नहीं आ जाएगी, ठीक है। और अगर तुम इसको इक्वल करोगे तो के की वैल्यू कुछ आएगा कि नहीं है, लेकिन हमें तो बताना है के की कौन सी वैल्यू है, तो माइनस फाइव, तो कौन सा ऑप्शन है, क्या आंसर बी पार्ट हो जाएगा। समझ में आ रहा है, क्लियर है? सेशन को लाइक कर देना, ठीक है। और हाँ, एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना, अपनी एप्लीकेशन है ए फोर एस की, ठीक है, जो जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ऐप को डाउनलोड कर लेना, वहां पे आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है, बहुत कुछ फ्री कंटेंट है, आप जाके एक बार विजिट जरूर कर लेना, ठीक है। देखना एक बार एप्लीकेशन, आपका दिल खुश हो जाएगा, ठीक है। ये सैंपल पेपर की सारी पीडीएफ वगैरह सब कुछ आपको व्यवस्थित तरीके से मिल जाएगा, चाहे वो सैंपल पेपर हो, टेंथ क्लास का पेपर हो, साइंस का हो, सबके सब्जेक्ट के आपको वहां पे चीजें मिल जाएंगी, सैंपल पेपर सारे मिल जाएंगे, और मैथ्स का बेस्ट कंटेंट आपको देखने को मिल ही जाएगा, उस पर चेक जरूर करना।
अब देखो थर्ड क्वेश्चन में क्या है, लिखा है थर्ड क्वेश्चन में कि which of the statement is not true, यानी कौन सा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है, ठीक है। तो पहला लिखा है number of secant can be drawn at any point on the circle, मतलब सेकंड जानते हो ना क्या होता है, दो पॉइंट से इंटरसेक्ट करते हुए लाइन ऐसी ड्रॉ कर दो, तो सीधी बात हम किसी भी पॉइंट से पास करवा सकते हैं, ये तो ट्रू है, ये पहला वाला क्या है, ट्रू है। दूसरे में लिखा है only one tangent can be drawn at any point on the circle, मतलब सर्कल पे अगर कोई पॉइंट एक लेते हो तो एक टेंजेंट ड्रॉ करते हैं, सही बात है, एक ही होती है। A chord is a line segment joining two point, अगर हम दो पॉइंट को ज्वाइन कर देते हैं सर्कल में तो ये कॉर्ड होता है, ये भी ट्रू है। इसका मतलब लास्ट वाला क्या है, फॉल्स। लेकिन पता तो चल गया लास्ट वाला फॉल्स है, लेकिन पता भी तो होना चाहिए क्यों है। तो लिखा है from a point inside the circle, circle के इनसाइड में पॉइंट ले लूं अगर मैं, तो बोला है दो टेंजेंट ड्रॉ होती हैं सर्किल के इनसाइड में, कैसे आप टेंजेंट ड्रॉ कर सकते हो? हम सर्किल में एक्सटर्नल पॉइंट लेके टेंजेंट ड्रॉ कर सकते हैं, अंदर लेके कैसे टेंजेंट ड्रॉ करोगे, तो इसलिए ये फॉल्स था, ठीक है। समझ में आ गया, समझ में आ रहा है सबको? लाइक वाइक कर देना सेशन को, ठीक है, इससे मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। चलो अब यहाँ पे आ जाओ क्वेश्चन नंबर फोर पे। तो फोर्थ में क्या दे रखा है कि एनथ टर्म जो है, यानी कि ए एन जो है वो है सेवन एन माइनस का फोर, मतलब एनथ टर्म जो है एपी का वो क्या है, सेवन एन माइनस का फोर है। तो अब यहाँ पे हम एन के लिए वन टू थ्री रख लेंगे तो हमें फर्स्ट टर्म सेकेंड टर्म ये सब मिल जाएगा। और अगर हमें कॉमन डिफरेंस निकालना है तो डिफरेंस क्या होता है, A two minus A one, यानी अगर एपी का डिफरेंस की बात करूं तो second term minus first term से आ जाएगा। तो कैसे आएगा, तो अगर आपको फर्स्ट टर्म और सेकेंड टर्म चाहिए है तो अगर मैं एन को यहाँ वन रख दूं तो सेवन इंटू वन माइनस का फोर यानी सेवन माइनस फोर कितना आ गया, थ्री आ गया। अगर एन को टू रख दूं तो सेवन इंटू टू माइनस का फोर यानी कि फोर्टीन माइनस का फोर कितना आ गया, टेन आ गया। अब इन वैल्यूज को पुट कर दो यहाँ, तो ए टू मेरा टेन है, ए वन यहाँ पे थ्री है, तो आंसर क्या आ जाएगा, सेवन। तो डिफरेंस हमारा कितना आ गया, सेवन आ गया ए पार्ट। नोट कर पा रहे हो, समझ में आ रही बात, बता दो जरा फटाफट, ठीक है। अब जरा आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या दे रखा है, radius of the base of circular cone, एक कोन है हमारा, ठीक है, कोन की रेडियस है, ये हाइट है एच, क्योंकि कोन में रेडियस और हाइट होता है। तो radius of the base of circular cone and radius of sphere, radius of sphere are each five, यानी कि दोनों के रेडियस सेम है, यानी इसकी भी रेडियस जो है वो सेम ही है फाइव के इक्वल और इसकी भी रेडियस फाइव ही है। If the volume of cone is equal to volume of cone जो है वॉल्यूम ऑफ स्फीयर के इक्वल है, और हमें बताना है हाइट ऑफ कोन। अब आप क्वेश्चन अच्छे तसल्ली से पढ़ लो थोड़ा सा, ठीक है। अच्छा, कोन का वॉल्यूम होता है one by three pi r square h, ये फॉर्मूला पता होना चाहिए। स्फीयर का वॉल्यूम होता है four by three pi r cube, ठीक है। तो चलो थ्री से थ्री कट गया, पाई से पाई कट गया। अब देखो आर स्क्वायर से ये आर क्यूब मतलब पावर थ्री कट जाएगा, एक आर बचेगा, तो एच इक्वल टू क्या हो गया, ये फोर बचा और यहाँ पे ये आर बचा, तो फोर आर, आर कितना है फाइव, तो फाइव इंटू फोर कितना आ गया ट्वेंटी है कोई ऑप्शन, ट्वेंटी सेंटीमीटर, यानी कि बी पार्ट आ जाएगा। कितना आ जाएगा बी पार्ट, यानी फिफ्थ का क्या हो गया बी पार्ट आ गया। समझ में आ गया, क्लियर चल रहा है सब कुछ, बढ़िया, नोट करो इसको। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट में हमें दे रखा है फिफ्थ सिक्स क्वेश्चन जो है उसमें लिखा है टेन थीटा जो है वो हमारा कितना है फाइव अपॉन टू है, और हमें फाइंड आउट क्या करना है फोर साइन थीटा। हमें जो फाइंड आउट करना है वो है four sine theta plus cos theta upon four. देखो हमें फाइंड आउट करना है four sine theta minus sorry plus cos theta upon four sine theta minus cos theta, ये हमें फाइंड आउट करना है। और दे रखा है tan theta five upon two. देखो टेन थीटा आपने ये तो पढ़ा होगा ना कि sine theta upon cos theta होता है, तो फाइव बाई टू हो गया, साइन अपॉन कॉस कर दिया। अच्छा, कभी भी कुछ रेशियो में होता है तो अगर मुझे साइन थीटा कोई पूछ ले कितना है, तो क्या साइन थीटा की वैल्यू फाइव एक्स आ जाएगी, एक्स लगा देते हैं क्योंकि रेशियो है ना ये, और कॉस थीटा कितना आ जाएगा, क्या वो टू एक्स आ जाएगा, यानी साइन थीटा आ गया फाइव एक्स और कॉस थीटा क्या आ गया टू एक्स। इनकी वैल्यू को हम यहाँ पुट कर देते हैं, तो फोर इंटू, यह समझ में आ गया ना कि कभी कुछ रेशियो में होता तो एक्स लगाना होता, क्यों, क्योंकि ये रेशियो है ना। अब इसमें फाइव अपॉन टू तो टेन अपॉन फोर भी हो सकता है ना, क्योंकि टू से ये कट गया, तो इसमें एक्स हमें एक मल्टीपल लेना पड़ता है, ठीक है। तो फोर इंटू साइन थीटा हमारा फाइव एक्स है प्लस का कॉस थीटा यानी two x upon four into five x minus का टू एक्स, तो फोर इंटू फाइव कितना हो गया ट्वेंटी एक्स प्लस का two x upon twenty x minus का टू एक्स, यानी twenty two x upon eighteen x, यानी इलेवन एक्स एक्स कट गया, यानी आंसर क्या आ गया इलेवन अपॉन नाइन। क्या आ गया इलेवन अपॉन नाइन, यानी कि ए पार्ट आ गया। देख लो जरा ए पार्ट समझ में आया, ठीक है। तो इसका आंसर आया इलेवन अपॉन नाइन, ठीक है। अब देखो सेवेंथ क्वेश्चन, सेवेंथ में क्या दे रखा है, सेवेंथ में एक सर्किल बना हुआ है, सर्किल पे बेस्ड क्वेश्चन है ये, आप नोट करते जाना सब लोग, ठीक है। अभी तक देखो ऐसा नहीं है कि बहुत कोई ऐसा हार्ड क्वेश्चन है, हाँ अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तो देखो आपके लिए कोई भी क्वेश्चन हार्ड हो सकता है, लेकिन ठीक है। अब सेवेंथ क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं यहाँ पे, तो ये आपको सर्किल पे बेस्ड मिल जाएगा। तो इस तरह सर्किल है, यहाँ पे सेंटर है सर्किल का, और एक पी पॉइंट से टेंजेंट ड्रॉ की गई है, ऐसा बोला गया है क्वेश्चन में। और इधर कहीं पॉइंट क्यू है और ये पी है तुम्हारा, पी क्यू को ज्वाइन किया गया है, और इसको ज्वाइन किया गया, ऐसा कुछ है। और एक एंगल तुम्हें ये दे दे दिया है, कितना दिया है ये वाला एंगल हमें, T P Q, T P Q ये एंगल दे रखा है कितना, 110 डिग्री, यानी T P Q angle T P Q जो है वो हमें 110 डिग्री गिवन है, टी पी क्यू, ठीक है। तो आप मुझे बताओ, हमने ये तो पढ़ा है ना सर्कल चैप्टर में कि अगर कोई सर्कल है और ये टेंजेंट है तो रेडियस से अगर ये पॉइंट ऑफ कांटेक्ट को ज्वाइन करते हो ये एंगल कितना होता है, 90 डिग्री, यस और नो? यस। तो आप मुझे ये बताइए कि अगर ये तो पूरा 110 है लेकिन ये रेडियस है और ये टेंजेंट है, तो क्या इतना एंगल 90 डिग्री होगा, यस और नो? तो क्या अगर मैं ओ पी क्यू की बात करूं, एंगल ओ पी क्यू, ध्यान से देख लो ओ पी क्यू कितना होगा। देखो यहां से ये लाइन गई और ये लाइन इधर गई है, देखो ये ऐसे ऐसे, ठीक है, देखो ये लाइन देखो ऐसे, ठीक है। तो ये जो पूरा एंगल है ये, ये है तुम्हारा 110 और ये रेडियस है, यहां से यहां तक 90 है। तो अगर मैं तुमसे इतना एंगल पूछूं ये वाला, तो कितना आएगा? क्या 110 में 90 माइनस करके 20 डिग्री आंसर आएगा कि नहीं आएगा, बताओ। 110 में 90 माइनस कर देंगे तो क्या 20 डिग्री आ जाएगा आंसर? जरा बताओ भाई कमेंट सेक्शन में, ठीक है। कि हमने 110 में 90 माइनस कर दिया तो आंसर कितना आ गया, 20 डिग्री आ गया। ओके जी। अच्छा, ओपी और ओक्यू है रेडियस, ओपी जो है वो ओक्यू के इक्वल है, रेडियस है। और अब हमने ये तो पढ़ा है ना कि अगर दो साइड इक्वल हैं तो उनके सामने वाले एंगल भी इक्वल होंगे। चलो मैं ट्रायंगल बना लेता हूँ आपके लिए, अलग से, अलग से ट्रायंगल बना देता हूँ। ये हमारा ओ, ये हमारा पी और ये हमारा क्यू। मैं इसकी बात कर रहा हूँ क्योंकि हमारी ये दोनों साइड इक्वल है, क्योंकि रेडियस है, ये रेडियस और ये रेडियस है, तो इसका मतलब ये दोनों एंगल इक्वल हैं। तो अगर ओ पी क्यू 20 है, यानी ये 20 डिग्री है, तो क्या ये वाला भी एंगल इक्वल होगा? क्यों होगा? Angle O P Q, angle O P Q equal to angle O Q P बराबर होंगे 20 डिग्री हो जाएगा। क्यों 20 होगा? ये भी 20 होगा और ये भी 20 होगा। क्यों? क्योंकि ये दोनों साइड क्या है, इक्वल है, ठीक है। क्यों है ऐसा? क्योंकि ओपी जो है वो ओ क्यू के इक्वल है, आइसोसेलेस ट्रायंगल होगा, इसलिए दोनों एंगल इक्वल हो गए। अब तुमसे क्वेश्चन में पूछा था कौन सा, P O Q angle, P O Q, यानी ये सेंटर वाला एंगल आपसे पूछा गया था। तो क्या हम एंगल सम प्रॉपर्टी से ये वाला एंगल फाइंड आउट कर लेंगे? लगा दो एंगल सम प्रॉपर्टी और ये इसका आंसर आ जाएगा। देखो अब ट्राइंगल में हमें पता है कि तीनों एंगल का जो सम होता है वो कितना होता है, 180।
चलो 20 degree plus 20 degree plus angle P O Q, angle P O Q equal to कितना होता है 180 डिग्री। अब इसको सॉल्व करो कितना आ जाएगा यहां से, 20 plus 20 40 degree plus angle P O Q equal to 180 degree. तो एंगल पी ओ क्यू कितना आ जाएगा 180 माइनस का 40, क्या आंसर 140 डिग्री आ जाएगा। ठीक है, समझ में आया? 180 माइनस 40 क्या आ जाएगा 140 डिग्री। क्लियर? तो इसका आंसर क्या हो गया 140 डिग्री, यानी कि सी पार्ट। क्लियर है पक्का? ठीक है, तो थोड़ा ये ठीक ठाक क्वेश्चन था, हालांकि लिखने में ज्यादा टाइम लगा। अगर कोई कहे सर लिखने में ज्यादा, देखो ये तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था और पेपर में आपको आंसर लिखना होता है। अगर मुझसे कोई डायरेक्ट बोलता तो मैं तो कैसे करता, मतलब मैं पेन भी नहीं चलाता, वो तो लिख के दिखा दिया आप लोगों को कैसे। ये टोटल था 110, तो ये सीधा सीधा 20 हो गया, 20 20 40, तो ये 140 ही तो होगा, 140 तो होगा 180 करने के लिए। मतलब पे-, बिना पेन चलाए भी कर सकते हो, सीधी बात है। अगर ये 20 तो ये 20 यानी 40, तो ये कितना होना चाहिए 180 बनाने के लिए 140, बिना पेन चलाए आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलो अब देखो एट्थ क्वेश्चन देखो क्या है। एट्थ क्वेश्चन में लिखा है एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बताओ जिसके जीरोस ये दोनों हैं। तो एक अल्फा ले लो यानी कि माइनस का रूट फाइव बाई टू, और एक बीटा ले लो रूट फाइव बाई टू। ये हमें जीरोस दे रखे हैं, ये क्या है, ये है तुम्हारे जीरोस। ठीक है, अगर आपको अल्फा बीटा दिया है क्वेश्चन में, दो जीरोस दे रखे हैं, तो हमारे पास क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को फॉर्मेशन करने का क्या फॉर्मूला है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को फॉर्मेशन के फॉर्मूला क्या है बताओ। क्या वो यही है k times x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta, यही फॉर्मूला आपको सिखाया गया होगा। अगर मुझे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल फॉर्म करनी है तो उसका फॉर्मूला यही तो होता है, एक्स स्क्वायर माइनस ब्रैकेट में alpha plus beta into x plus का अल्फा बीटा। आप कहोगे हाँ सर यही होता है फॉर्मूला। ठीक है जी, ओके। तो k times x square minus alpha plus beta, चलो अल्फा कितना है माइनस का रूट फाइव बाई टू, अच्छा कंप्लीट, अच्छा रूट जो है पूरे में है, पूरा है रूट ये इस तरीके से। ठीक है, तो यहाँ पे भी तो माइनस का देखो ये माइनस बाहर है, ब्रैकेट है अल्फा, माइनस का root five by two plus का रूट फाइव बाई टू, ऐसे ही तो आएगा, into x plus alpha into beta, यानी इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, यानी कि माइनस का root five by two plus का रूट फाइव बाई टू, यही तो आएगा, चेक करो तो कितना हो गया k times x square minus, देखो ये माइनस और माइनस कट के जीरो आ जाएगा, जीरो इंटू एक्स प्लस, अच्छा प्लस और माइनस मल्टीप्लाई होकर क्या आ जाएगा माइनस, और अगर आपको पता हो कि सेम नंबर अगर स्क्वायर रूट के अंदर है तो रूट हट जाता है, तो यहाँ पे आ जाएगा फाइव अपॉन टू, तो ये तो हट गया, जीरो इंटू जीरो ही हो जाएगा, तो यहां से आ गया एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव अपॉन टू। तो अगर आपने टू एलसीएम लिया तो ये आ गया two x square minus five.
तो इतना आंसर आया। क्या कोई आंसर मैच कर रहा है इसमें? तो आपको सर आंसर ही मैच नहीं कर रहा। देखो ये आंसर तो कभी नहीं होगा क्योंकि स्क्वायर रूट के अंदर तो कुछ है नहीं, स्क्वायर रूट टू लिखा है, और ये भी आंसर नहीं होगा डी। अब बी और सी हो सकता है। तो देखो हमारे पास जो के होता है, ये अच्छा क्वेश्चन है, मैं कह सकता हूँ। कई बार क्या होता है, कुछ बच्चे जो है ना वो के लेते ही नहीं है। अब जो के नहीं लेता है वो गलत कर देगा उस क्वेश्चन को, कहेगा आंसर ही मैच नहीं कर रहा है इसमें। अगर आपने के लिया है तो आपको पता है कि आप के की वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट रख सकते हो, वन टू थ्री जो भी रखना है। अगर आपका मल्टीप्लाई में एट आ रहा है तो अगर मैं के के वैल्यू फोर रख दूं और फोर का अंदर मल्टीप्लाई कर दूं, के का अगर मैं फोर वैल्यू ले लूं, या बल्कि मुझे पता है कि इधर एट लाना है और ये टू है, तो अगर मैं के की वैल्यू फोर ले लूं फॉर एग्जाम्पल, समझना, four into two x square minus का फाइव अपॉइंट टू, और फोर का अंदर मल्टीप्लाई कर दूं तो एट एक्स स्क्वायर माइनस का ट्वेंटी अपॉइंट टू आ जाएगा। तो अल्टीमेट डिवाइड वाला जो नंबर है उससे फर्क नहीं पड़ता, हम अपनी पॉलिनोमियल को ये भी बोल सकते हैं। या फिर चाहो तो तुम अगर बिल्कुल एग्जैक्ट निकालना है तो के की वैल्यू ले लो एट, कितनी एट, अगर मैं के को एट ले लूं, समझना मेरी बात, तो eight into two x square minus five upon two, two four जा एट होता है, फोर का अंदर मल्टीप्लाई होगा तो एट एक्स स्क्वायर क्या माइनस ट्वेंटी आ गया। तो आप के की वैल्यू फोर लोगे तो भी तुम्हें पॉलिनोमियल मिल जाएगी जो कि आंसर से मैच कर रहा है बी पार्ट से, या फिर चाहो तो के की वैल्यू एट ले लो तब भी आ जाएगा, क्योंकि दोनों ही केस ले सकते हो। अल्टीमेट तो तुम्हें पॉलिनोमियल चाहिए, पॉलिनोमियल ये आ चुकी है eight x square minus twenty. तो यहाँ पे आप ये समझ लो के का बहुत बड़ा रोल है, के का बहुत बड़ा रोल है। हम इसके बाद ये डिसाइड करना है कि कौन सा आंसर है, तो के की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करनी है, वो तुम्हारी मर्जी है, फोर रख लो एट रख लो। मेन हमारा होता है कि क्वाड्रेटिक कितना है, नीचे नंबर कितना आ रहा है उसको छोड़ दो, हमारी पॉलिनोमियल इससे डिसाइड होता है, हमारे जीरोस जो है वो इससे डिसाइड होते हैं, ये जो पॉलिनोमियल है। आया समझ में, क्लियर है? तो समझ में आ गया? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी पार्ट आ जाएगा। क्या आ जाएगा, बी पार्ट। अब देखो नेक्स्ट क्या है नाइन्थ में, consider the frequency distribution of 45 observation, upper limit of median class बताना है। देखो अगर मीडियन क्लास का क्वेश्चन आ गया तो हमें, अगर आपने स्टेट्स वाला चैप्टर पढ़ा है तब तो आप कर पाओगे, नहीं तो आपको दिक्कत आएगी। तो इसमें सीएफ निकालना पड़ता है, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी। तो कैसे निकलेगा, चलो पहले लिख लेता हूँ। क्लास इंटरवल है और इसकी फ्रिक्वेंसी है, क्या है, जीरो से टेन है, टेन से ट्वेंटी है, ट्वेंटी से थर्टी है, थर्टी टू फोर्टी है, फोर्टी टू फिफ्टी है, ठीक है। और इसकी फ्रिक्वेंसी कितनी है, फाइव नाइन फिफ्टीन टेन सिक्स। तो इसमें हमें क्या करना है, सीएफ निकालना है, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी निकालनी है।
तभी होता है क्वेश्चन ये, सी एफ निकाले बिना नहीं होगा। तो ऐसे होता है। अब अगर आपने ये चैप्टर पढ़ा होगा तो आपको बहुत आसान लगेगा। कैसे? अगर ये फाइव है तो यहाँ फाइव जरूर होगा, पहला सी एफ में जो है वो यहाँ फाइव होगा। फिर क्या होता है, ऐड होता जाता है क्रॉस में, five plus nine fourteen, fourteen plus twenty, fifteen twenty nine, twenty nine plus thirty thirty nine, twenty nine plus ten thirty nine, thirty nine plus six forty five, ये आ गया। जो लास्ट नंबर होता है यानी फोर्टी फाइव, वो होता है सम ऑफ फ्रिक्वेंसी, यानी उसको हम एन से रिप्रेजेंट करते हैं। अगर आपने ये चैप्टर कर लिया होगा ना तो आप समझ पा रहे होंगे मेरी बात। तो एन हो गया फोर्टी फाइव। अब आपको देखना होता है मीडियन क्लास, वो डिसाइड करता है एन अपॉन टू, यानी कि फोर्टी फाइव अपॉन टू, यानी कि ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव। अब आपको ये देखना है कि ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव कहाँ लाई करेगा। तो देखो ये तो फाइव तक है, ये फोर्टीन तक है, तो फोर्टीन के बाद फिफ्टीन, सिक्सटीन, ट्वेंटी नाइन तक वो सब तुम्हारा इसमें लाई करेगा। किसमें लाई करेगा? इसमें। तो यही तुम्हारी मीडियन क्लास होती है। क्या होती है? Median class. तो इस क्वेश्चन को करने का तरीका क्या होता है, कोई तुमसे अगर मीडियन क्लास पूछता है, क्वेश्चन में क्या पूछता है, अगर मीडियन क्लास पूछता है तो तुम्हें क्या करना है, तुम्हें उस क्वेश्चन में N by two find out करना होता है। क्या फाइंड आउट करना होता है? N by two find out करना होता है। और जो वो नंबर आता है उसको देखना होता है वो कहाँ लाई कर रहा है, उससे मीडियन क्लास आ जाएगा। अब तुमसे क्या पूछा है, upper limit of median class, तो अपर लिमिट क्या है, थर्टी, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, सी पार्ट आ जाएगा थर्टी। ठीक है, आया समझ में? ओके जी। अब आ जाओ जरा इस क्वेश्चन पे, टेंथ पे। ठीक है, वीडियो पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। तो देखो इसमें क्या है, इस तरीके से एक सर्कल है और एक कॉर्ड ये है और एक कॉर्ड इधर से ये है, इस तरीके से ज्वाइन है। ये डी है, ये तुम्हारा ए है, ये तुम्हारा बी है और ये तुम्हारा सी है इधर। ठीक है, ये सी है। अब बोला है ओडी और ओ ए इक्वल है। क्वेश्चन में देखो ओडी और ओ ए तो इक्वल दे रखा है, यानी ये ट्राइंगल एक आइसोसेलेस ट्राइंगल है, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। और तुम्हें बीओसी, बीओसी एंगल 80 दे रखा है और बोला है कि जो ओडीए ट्राइंगल है, ओडीए और, अ, ओबीसी, ओबीसी ये किस टाइप के ट्राइंगल हैं, इक्विलेटरल हैं या सिमिलर हैं या आइसोसेलेस हैं या सिमिलर हैं, कैसे हैं। देखो अगर ये 80 है तो क्या वर्टिकली अपोजिट एंगल से ये भी 80 आ जाएगा, और ये अगर दोनों लेंथ इक्वल क्वेश्चन में दे रखी है तो ये एंगल अगर x है तो क्या ये एंगल भी x होगा, आइसोसेलेस ट्राइंगल है।
तो चलो एक्स निकाल लेते हैं, तो ये पता लग जाएगा कि इक्विलेटरल वाला आंसर है या नहीं है, क्योंकि अगर तीनों एंगल इक्वल होते हैं तो इक्विलेटरल ट्राइंगल होता है, और अगर दो एंगल इक्वल होते तो आइसोसेलेस ट्राइंगल होता है। तो चलो ऐड करते हैं, x plus x plus 80 degree equal to 180 degree, यही तो आएगा। X plus x plus 80 degree equal to 180 degree, तो आ जाएगा two x equal to 180 minus का 80, तो two x equal to hundred degree, तो एक्स कितना आ गया 50 डिग्री। तो ये 50 50 आया और ये 80 है, इसका मतलब है इक्विलेटरल वाला आंसर तो नहीं है, ए पार्ट तो नहीं होगा, ठीक है। अच्छा अब ये आते हैं, क्या ये दो ट्राइंगल सिमिलर होंगे, इस पे बातें बात। अब एक ऐसी प्रॉपर्टी यूज हो रही है जो नाइन्थ क्लास से रिलेटेड है, अब तुम्हें नाइन्थ क्लास का थोड़ा बहुत आना चाहिए। क्या किसी सर्किल में अगर ये दो पॉइंट हैं, इधर से एक एंगल बन रहा है और एक इधर से एंगल बन रहा है, तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल होता है, इसको बोलते हैं एंगल इन सेम सेगमेंट। क्या बोलते हैं? एंगल इन सेम सेगमेंट। याद आया कुछ? याद आया कि एंगल इन सेम सेगमेंट होता है। तो क्या अगर ये एक्स है तो क्या ये एक्स हो जाएगा, और एक वर्टिकली अपोजिट एंगल भी है, तो क्या ये दो ट्राइंगल सिमिलर हो गए? क्योंकि सिमिलर करने के लिए दो एंगल का होना जरूरी है, इक्वल हो रहे हैं दो एंगल। ये कौन सी प्रॉपर्टी है? ये मैंने बताया नाइन्थ क्लास की प्रॉपर्टी। कौन सी प्रॉपर्टी है? जिसमें एक सर्किल होता है, एक लाइन ये है, एक लाइन ये है, एक इधर एंगल, एक इधर एंगल है, तो इनको बोलते हैं एंगल इन सेम सेगमेंट। क्या बोलते हैं? एंगल इन सेम सेगमेंट बोलते हैं, ठीक है। ये प्रॉपर्टी पता हो तो ये दोनों एंगल इक्वल हो गए, ये वर्टिकली अपोजिट एंगल हो गया, डबल ए से सिमिलर हो गया, और ये आइसोसेलेस ट्राइंगल है क्योंकि दो एंगल इक्वल हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर है वो बी पार्ट होगा। क्या होगा? आइसोसेलेस एंड सिमिलर, तो बी पार्ट इसका आंसर आ जाएगा। तो यानी टेंथ क्वेश्चन हमारा इस तरीके से हो गया। अब देखो इलेवेंथ क्वेश्चन क्या है। इलेवेंथ में बोला है कि एक इक्वेशन है x square plus x minus one equal to zero, इसके रूट्स जो है वो कैसे हैं? तो रूट्स निकालने की कंडीशन होती है b square minus four a c, कि भाई b square minus four a c कितना आ रहा है, इससे डिसाइड होगा। तो देखो एक्स का जो कोफिशिएंट है वो वन है, तो बी वन हो गया, वन का स्क्वायर फोर। ए क्या होता है? एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यानी वन हो गया, सी यहाँ पे कांस्टेंट टर्म है माइनस वन हो गया, तो one minus minus plus four कितना आ गया? फाइव। तो अगर b square minus four a c की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है, यानी फाइव है ना, पॉजिटिव है, जीरो से बड़ी है, तो कैसे रूट्स होते हैं? रियल एंड डिस्टिंक्ट होते हैं। कैसे होते हैं? रियल एंड डिस्टिंक्ट होते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? रियल एंड डिस्टिंक्ट कौन सा है? क्या हमारा सी पार्ट है रियल एंड डिस्टिंक्ट? तो इसका आंसर हो गया सी पार्ट। आया समझ में? तो आपको जब भी कोई क्वेश्चन में नेचर और रूट्स पूछ रहा है तो आप इस तरीके से सॉल्व कर लें, ठीक है।
अगर मैं ट्वेल्थ क्वेश्चन की बात करूं तो बोला थीटा थर्टी डिग्री है, थ्री टेन थीटा बता दो भाई, तो three tan theta thirty degree, तो टेन थर्टी डिग्री के लिए पुट कर दो, ठीक है। टेन थर्टी डिग्री के लिए क्या पुट करेंगे, थ्री इंटू टेन थर्टी कितना होता है, वन अपॉन रूट थ्री, तो थ्री होता है root three into root three, one upon root three, ये कट जाएगा तो आंसर क्या आ जाएगा, रूट थ्री आ जाएगा। है कोई ऑप्शन? ये तो ऑप्शन ही नहीं है इसमें। एक मिनट, थ्री टेन थीटा, अच्छा थ्री अपॉन रूट थ्री इधर जो आ रहा था ना वही इन्होंने आंसर दे दिया है, सी पार्ट, ठीक है, मतलब सिंप्लीफाई नहीं करा है, क्या करा है, सिंप्लीफाई नहीं करा है, थ्री अपॉन रूट थ्री आ रहा है आंसर, ठीक है। अब आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन पे देखो, समझ में तो आ रहा है ना सबको, ठीक है ना क्वेश्चन, कोई बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्वेश्चन तो नहीं लग रहा होगा अगर आपने सही से पढ़ाई करी, ठीक है। तो थर्टीन क्वेश्चन आप बताना कमेंट से कौन सा क्वेश्चन तुम्हें हार्ड लग रहा है अभी तक में। वॉल्यूम ऑफ सॉलिड हेमिस्फीयर इतना है, टोटल सरफेस एरिया बताना है, किसका, हेमिस्फीयर का। अच्छा वॉल्यूम हमें दे रखा है three ninety six upon seven, hemisphere का वॉल्यूम होता है four by three pi, sorry two by three pi r cube, क्या होता है, two by three pi r cube equal to three ninety six upon seven, ये होता है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, आप पहले क्या करो, आर की बताओ कमेंट से, जब तक वीडियो पॉज करो और आर सॉल्व करो। देखो वॉल्यूम होता है हेमिस्फीयर का two by three pi r cube equal to three ninety six upon seven, volume हमें कितना दे रखा था, थ्री, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, वॉल्यूम जो है, वॉल्यूम जो है वो two by three pi r cube होता है, थ्री नाइनटी सिक्स अपॉन सेवन। यहाँ से आर निकाल लो, यहाँ से क्या करो, आर की वैल्यू फाइंड आउट करो, कितनी आई तुम लोगों की आर की वैल्यू, देखो टू बाई थ्री पाई की twenty two upon seven r cube, यानी रेडियस तो हमें आर क्यूब रखना पड़ेगा, थ्री नाइनटी सिक्स अपॉन सेवन, तो सेवन से सेवन कट गया, तो अब देखो कितना आएगा यहाँ से आर, आर देख लेते हैं कितना आएगा यहाँ से। तो टू इंटू ट्वेंटी टू बचा है और नीचे थ्री बचा है, R cube equal to three ninety six. Two से इसको काटा तो कितना आएगा, नाइनटीन वन नाइनटी एट, और ये नाइन टाइम्स चला जाएगा ना, तो आर क्यूब कितना हो गया, देखो नाइन ये बचा थ्री है, ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन हो तो थ्री का क्यूब, तो यानी आर जो है वो थ्री आया, आर कितना आया थ्री। अब हमें निकालना क्या है, टोटल सरफेस एरिया। हेमीस्फीयर का टोटल सरफेस एरिया होता है थ्री पाई आर स्क्वायर, अगर आपको पता हो क्या होता है थ्री पाई आर स्क्वायर, तो थ्री पाई kilo twenty two point seven R square यानी थ्री का स्क्वायर, कर लो इसको सॉल्व। तो ये आ गया three into twenty two upon seven, three का स्क्वायर नाइन, तो कितना हो जाएगा देखो sixty six into nine upon seven, nine into six fifty four, पांच कैरी आ गया, फिफ्टी फोर प्लस फाइव कितना आ जाएगा फिफ्टी नाइन, तो five ninety four upon seven, five ninety four upon seven क्या है, क्या आंसर बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये सिंपल था, मतलब आपको रेडियस निकाल के फिर सरफेस एरिया पुट करना था, तो फॉर्मूले देखो पता होना चाहिए, ठीक है। फोर्टीन क्वेश्चन देखो, फोर्टीन क्वेश्चन में बोला है कि टोटल ट्वेंटी फोर बॉल्स हैं तुम्हारे पास, ट्वेंटी फोर बॉल्स में तुम्हारे पास चार ब्लू हैं, ग्यारह ग्रीन हैं और रिमेनिंग व्हाइट हैं। तो कितनी व्हाइट होंगी सोच लो, ग्यारह प्लस चार पंद्रह, टोटल चौबीस है, यानी नाइन होंगी ब्लू, नाइन होंगी तुम्हारी व्हाइट बॉल। अब बोला है one ball is drawn, probability that drawn ball is white, यानी व्हाइट बॉल की प्रोबेबिलिटी बतानी है व्हाइट बॉल की, तो क्या आ जाएगा, तो व्हाइट यहाँ पे नाइन है, favourable outcome upon total outcome, यानी nine upon twenty four, three upon eight आ जाएगा ना, थ्री से कैंसिल करेंगे, है कोई ऑप्शन थ्री बाई एट, हाँ है ऑप्शन बी, आया समझ में, तो इसका आंसर आ गया बी पार्ट, ठीक है, नोट कर लो इतना। अब अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जो है, तो फिफ्टींथ में तुम्हारा क्या है यहाँ पे, find the point on x axis, x axis पे पॉइंट बताओ जो कि नियरेस्ट हो इस पॉइंट से। तो इसको तुम ग्राफ बना के बड़े आराम से कर सकते हो, देखना अगर मैं minus four comma minus five की बात करूं तो माइनस फोर मान लो एक्स में माइनस फोर ये है, वाई में माइनस फाइव ये है, तो यही पॉइंट तो होगा minus four comma minus five. तो अगर तुमसे ये बोला गया है कि इस पॉइंट का नियरेस्ट पॉइंट बताओ एक्स एक्सिस पे, तो आप बताओ जब मैं इसको ज्वाइन करूंगा तो क्या यही वाला नियरेस्ट पॉइंट होगा? आप कहोगे नहीं सर कोई और भी हो सकता है। नहीं हो सकता। क्यों? अगर मैं किसी और लाइन को बनाऊंगा ना, मान लो मैंने इधर बना दिया, इधर बना दिया, तो 90 के सामने वाला हाइपोटेनियस होता है। क्या होता है? हाइपोटेनियस। और हाइपोटेनियस सबसे बड़ी साइड होती है, तो जो सबसे छोटी साइड होती है वो परपेंडिकुलर वाली होती है। कौन सी होती है? परपेंडिकुलर वाली। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ ये सबसे शॉर्टेस्ट लेंथ होगी। क्या होगी? Shortest length. तो बोला था कि आपको क्या करना था, एक पॉइंट बताना है एक्स एक्सिस पे जो सबसे पास हो, तो पास वाला पॉइंट ये होगा जहां पे ये परपेंडिकुलर है। तो बताओ ये पॉइंट क्या है? अगर ये एक्स एक्सिस है तो एक्स तो माइनस फोर है, लेकिन एक्स एक्सिस पे वाई कोऑर्डिनेट क्या होता है? जीरो। तो क्या ये माइनस फोर कॉमा जीरो हो गया? आया इसमें क्लियर हो गया? ठीक है, तो क्योंकि जब भी कोई नियरेस्ट की बात करता है तो परपेंडिकुलर ही लेना होता है, नहीं तो फिर क्या है हाइपोटेनियस बन जाएगा, वो बड़ी साइड होगी। Which of the following give middle most observation. अब ये आपने स्टेट्स पढ़ा हो तो मिडिल टर्म किसमें निकालते हैं? मीडियन में, तो मीडियन आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो 16 का आ गया मीडियन। अब चलो 17 करते हैं। 17 देखो, 17 में तुम्हारा क्या है, a point on x axis divide the line segment this this in the ratio one is to two. एक पॉइंट है ए टू कॉमा माइनस थ्री और पॉइंट है बी फाइव कॉमा सिक्स, जो कि इस रेशियो में डिवाइड करता है। एक पी पॉइंट है जो कि वन रेशियो टू में डिवाइड करता है ए और बी को। तो बोल रहा है एक पॉइंट बताओ एक्स एक्सिस पे जो डिवाइड करता हो इस लाइन सेगमेंट को वन रेशियो टू। तो मान लिया मेरा वो पी पॉइंट है, क्या है? पी पॉइंट है। अब अगर ये पी पॉइंट है, ठीक है, और वन रेशियो टू में डिवाइड कर रहा है, तो अगर मैं सेक्शन फॉर्मूला इसमें लगाऊं तो कितना आएगा देखते हैं। अगर वन रेशियो टू में डिवाइड कर रहा है ना, point on the x axis which divide the line segment this this, तो तुम सेक्शन फॉर्मूला लगाओ। सेक्शन फॉर्मूला याद है आपको? M x two plus N x one upon M plus N, M y two plus N y one upon M plus N, यही तो होता है फॉर्मूला। तो क्या आ जाएगा, ये एम होता है, ये एन है, ये एक्स वन वाई वन है और ये एक्स टू वाई टू है। तो एम एक्स टू, तो एम एक्स टू यानी कि ये एम, एम कितना है यहाँ पे वन है, तो one into five plus N, N कितना है two, two into four two, N two है और एक्स वन कितना है टू, तो two into upon M plus N यानी कि one plus two comma M y two यानी कि वन और ये six, one comma six, one into six plus N, N two है, वाई वन क्या है माइनस थ्री है अपॉन वन प्लस टू।
तो पी कितना आ जाएगा? देखो five plus four nine, nine upon three कितना होता है? नाइन अपॉन थ्री थ्री। ये सिक्स है और ये माइनस का सिक्स है, नहीं ये जीरो आएगा। देखो क्या ये पॉइंट हमारा एक्स एक्सिस पे है, क्यों? क्योंकि वाई कोऑर्डिनेट जीरो है, तो इसका आंसर क्या आ गया? थ्री कॉमा जीरो। हमने सेक्शन फॉर्मूला लगा दिया इसमें आंसर, ठीक है, ठीक है, आया समझ में? थ्री कॉमा जीरो आ गया। अब आ जाओ एटीन क्वेश्चन पे। अब यहाँ पे देखो लिखा है card is drawn from a well shuffled deck of playing card, the probability of getting red face card. Red face card की प्रोबेबिलिटी बतानी है। फेस कार्ड क्या होता है? फेस कार्ड होता है जैक क्वीन किंग, ये तीन कार्ड फेस कार्ड होते हैं। तो हमारे पास टोटल होते हैं फेस कार्ड कितने? ट्वेल्व। यानी कि डायमंड में भी ये होगा, हार्ट में भी यही होगा, क्लब में भी यही होगा, स्पेड में भी यही होगा। अगर आपको कार्ड्स का थोड़ा आइडिया है, चार पार्ट में डिवाइड होता है, जिसमें डायमंड वाला रेड कलर का होता है और हार्ट वाला रेड कलर का होता है। ये क्लब और स्पेड ब्लैक कलर के होते हैं। किसके होते हैं? ब्लैक कलर के होते हैं। अब सब में यही होगा, jack queen king, jack queen king, jack queen king. तो तुमसे तो बोला है रेड कार्ड का फेस कार्ड होना चाहिए, तो रेड में तो दो ही आएंगे ना, तो ती, तीन तुम्हारे यहां हो जाएंगे, तीन यहां हो जाएंगे, तीन यहां, तो फेवरेबल आउटकम सिक्स हो गए, टोटल आउटकम फिफ्टी टू होते हैं, तो क्या आंसर थ्री अपॉइंट ट्वेंटी six आ जाएगा। आया इसमें? क्या आंसर थ्री बाई ट्वेंटी six हो जाएगा, जो कि डी ऑप्शन में है। आया इसमें? तो इसका आंसर क्या हो गया? डी। अब देखो एसर्शन रीजनिंग देख लो, एसर्शन रीजनिंग की पहले तो कंडीशन पढ़ लो। आपका आंसर ए माना जाएगा कब? जब एसर्शन और रीजन दोनों सही होंगे और जो रीजन है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन होगा। आपका बी ऑप्शन माना जाएगा तब जब एसर्शन और रीजन ट्रू तो होंगे लेकिन रीजन जो है वो एक्सप्लेन नहीं कर रहा होगा एसर्शन को, ठीक है। और सी ऑप्शन तब माना जाएगा जब एसर्शन ट्रू होगा और रीजन फॉल्स होगा, और उल्टा अगर हो जाए यानी एसर्शन फॉल्स हो जाए रीजन ट्रू हो जाए तो डी होगा। तो ये थोड़ा सा आप इंस्ट्रक्शन देख लें, मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ, आप पढ़ सकते हैं इस इंस्ट्रक्शन को, उसके हिसाब से आंसर करना है। चलो अब क्वेश्चन पहले नाइनटीन देखते हैं क्या लिखा है। ए में एसर्शन में क्या लिखा है इसमें, HCF of any two consecutive even number is always divisible by two. चलो दो इवन नंबर लेते हैं कॉन्जिक्यूटिव, जैसे मैंने टू लिया, टू के बाद क्या आता है फोर, तो इन दोनों का एचसीएफ कितना है टू ही तो है, तो टू से डिविजिबल है, बोल तो सही रहा है। मान लो मैंने फोर लिया और सिक्स लिया, तो फोर और सॉरी फोर और सिक्स का एचसीएफ कितना आएगा टू तो आ जाएगा, तो हाँ ये भी टू से डिविजिबल, इसका मतलब ये बात तो ट्रू है, ये तो ये ट्रू बोल रहा है। Even natural number is divisible by two, तो टू फोर सिक्स टू से डिविजिबल है, ये भी ट्रू है।
अब ये देखना है कि इसका ऑप्शन ए होगा या बी होगा, इसका ऑप्शन ए होगा या बी होगा। तो एक बात बताओ, अगर दोनों ट्रू हैं तो अब हमें ये देखना है कि जो रीजन है क्या वो एक्सप्लेनेशन है, करेक्ट एक्सप्लेनेशन। तो देखो एसर्शन में एचसीएफ की बात कर रहा है, यहां तो एचसीएफ की कोई बात ही नहीं करी है, तो कहां एक्सप्लेन कर रहा है ये? तो इसका आंसर जो है वो बी होगा कि भाई दोनों ट्रू तो है लेकिन जो रीजन है वो is not the correct explanation. भाई इसमें एचसीएफ की बात कर रहे हो, यहाँ तो एचसीएफ का कुछ बात ही नहीं हो रहा है, तो कैसे एक्सप्लेन कर रहे हो आप? इसका मतलब इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बी पार्ट, जिसमें दोनों ट्रू होंगे लेकिन रीजन जो है वो एक्सप्लेन नहीं कर रहा है उसको, ठीक है, एसर्शन को। उम्मीद करता हूं ये आपको समझ में आ गया हो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक अपना ख्याल रखें। ये हमने सेक्शन ही कंप्लीट कर लिया, बाकी सेक्शन मैं ऐप पे डाल दूंगा, ठीक है, और यूट्यूब पे भी आ जाएंगे, आप ऐप जरूर डाउनलोड कर देना, उससे काफी बेनिफिट होगा, ठीक है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आगे के सेक्शन भी करवाऊंगा। तब तक अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें। लास्ट में एक ही बात बोलूंगा कि आप सभी सफल हो। धन्यवाद।